आज के वीडियो में एक ऐसे क्वेश्चन का आंसर देने वाली हूँ जो फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है कि DAP क्या है, DAP का इस्तेमाल पौधों पर कब और कैसे करना चाहिए और DAP को कहाँ से ले सकते हैं। DAP का नाम तो सुना होगा आप लोगों ने, कई बार मैं अपने वीडियोस में बताती रहती हूँ, लेकिन आज के वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि DAP के क्या बेनिफिट्स हैं और किन पौधों पर देना चाहिए DAP और कब कब देना चाहिए। पहले इसकी थोड़ी सी ब्रीफिंग मैं कर देती हूँ। जो ये दानेदार ब्लैक कलर की चीज़ आपको मेरे हाथ में दिखी, ये DAP है और इसका फुल फॉर्म होता है डाई अमोनियम फास्फेट। और गांव में ज़्यादातर लोग इस खाद को डाई के रूप में जानते हैं। यह एक क्षारीय प्रकृति यानी कि एक एसिडिक रासायनिक फर्टिलाइज़र है, उर्वरक है, जिसके इस्तेमाल की शुरुआत 1960 यानी 1960 में हुई। और अब इसके बारे में जानते हैं कि इसको पौधों पर कैसे और कब इस्तेमाल करते हैं। डायअमोनियम फास्फेट दुनिया की सबसे लोकप्रिय फास्फेटिक खाद है, जिसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हरित क्रांति के बाद देखने को मिला। क्षारीय प्रकृति वाला यह रासायनिक उर्वरक पौधों में पोषण के लिए और उनके अंदर नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी को पूरा करने के लिए किया जाता है। दरअसल इस खाद में 18% नाइट्रोजन और 46% फास्फोरस होता है। DAP के जो दाने हैं वो जल्दी पानी में घुलनशील नहीं होते हैं, तो अक्सर DAP को डायरेक्टली सॉइल में यूज़ करना होता है। DAP उर्वरक घुलनशील न होने की वजह से मिट्टी में मिलने के बाद भी पौधों में दिखाई देता है। जब हम इसे मिट्टी के ऊपर डालते हैं और फिर पानी डालते हैं तो इसका 39.5% हिस्सा ही मिट्टी में घुलता है और बाकी ऐसे ही रह जाता है, और जो फास्फोरस बच जाता है वह धीरे-धीरे मिट्टी में घुलते रहता है। तो, तो DAP को कब कब इस्तेमाल कर सकते हैं ये भी जानना ज़रूरी है। जब आप पौधों की रुपाई कर रहे हैं यानी ये पौधा जब आप गमले में डाल रहे हैं उस समय DAP के कुछ दाने आप दे सकते हैं, जिससे कि आपके पौधों को फास्फोरस यानी स्टेम को मोटा करने में और नाइट्रोजन यानी पत्तियों को लश ग्रीन करने में मदद मिलेगी। लेकिन DAP में पोटेशियम नहीं होता है, ये बात आप ध्यान रखें। पोटेशियम हमें तब चाहिए जब पौधे में फूल लेना हो, तो फ्लावरिंग वाले पौधे के लिए इसके साथ DAP के साथ, जो अक्सर मैं आपको बताती हूँ कि इसको इस खाद के साथ मिलाकर डालिए, तो पोटेशियम वाले खाद के साथ मिलाकर डालेंगे तभी एनपीके का एक अच्छा अनुपात बन पाएगा। DAP का असर पौधों पर धीरे-धीरे नज़र आता है, इसलिए DAP एक ऐसा खाद है जो धीरे-धीरे घुलनशील होता है। यदि पौधों को लगाने के समय ही आपने DAP डाला है तो वो पौधा आने वाले 15-20 दिनों के बाद बहुत ही अच्छी ग्रोथ अपनी दिखाएगा। जब पौधे में ग्रोथ नहीं होती है, पौधे की पत्तियां मुड़ी हुई सी रहती हैं, तो DAP हम अपने पौधे में देते हैं, यानी पौधे की वृद्धि के लिए, वृद्धि में सहायता मिलती है। ऐसे में आप घोल बना करके दे सकते हैं या डायरेक्टली भी दे सकते हैं। दोनों ही सूरत में ये पौधे की वृद्धि में काम करेगा। और और पौधे के विकास में मदद करेगा। जो 18 परसेंट नाइट्रोजन है, वह पौधे की हर प्रकार की वृद्धि में सहायक है। प्रोटीन मिलेगा, कोशिकाओं का विभाजन होगा और विटामिन्स भी मिलेंगे। और जो फॉस्फेट है, उसका क्या फ़ायदा है, ये भी बता देती हूँ। जितने भी प्लांट्स हैं, उसमें जितनी ज़रूरत नाइट्रोजन की होती है, ठीक उसी प्रकार फॉस्फोरस की भी ज़रूरत होती है। तो जो फॉस्फोरस है, पौधों की जड़ों को फैलाता है और उनमें लगने वाले फूल फल में बढ़ोतरी करता है। जो स्टेम होती है उनकी सेल्स को यानी कोशिकाओं को फैलने में जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं पौधे यानी कि श्वास लेते हैं, साधारण बोलचाल की भाषा में आप समझ सकते हैं कि सांस लेते हैं, उसमें मदद करता है। तो जब आप पौधे लगा रहे हैं उस वक्त DAP डाल सकते हैं। कितने दाने डालने हैं ये भी जानना ज़रूरी है। यदि आपके पास कंटेनर पाँच से दस इंच के बीच का है तो सिर्फ पाँच दाने डालेंगे, यानी कि एक इंच पर एक दाने का आप हिसाब लगा करके हमेशा ये बात ध्यान रखिए कि यदि पाँच इंच का कंटेनर है तो पाँच दाने, दस इंच का कंटेनर है तो दस दाने। और इसे रिपीट करना है हर एक पंद्रह दिनों पर। आप चाहें तो महीने में एक बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि पंद्रह दिनों के बाद नाइट्रोजन और फास्फोरस की रिक्वायरमेंट आपके पौधे में बढ़ने लगती है। लेकिन कई बार हम और खाद भी एडिशनल दे रहे होते हैं, ऐसे सूरत में आप इस पौधे की मात्रा को घटा भी सकते हैं और खाद देने की जो फ्रिक्वेंसी है उसको भी बढ़ा सकते हैं, यानी पंद्रह दिनों के बजाय या बीस या बाईस, पच्चीस, तीस दिनों पर भी दे सकते हैं। अब ये DAP कहाँ मिलेगा? ये बहुत आसानी से आपको नर्सरी पर मिलेगा या फिर कहीं आसपास खाद की कोई स्टोर है वहाँ तो मिलेगा ही, नर्सरी पर बहुत आसानी से मिलेगा। ऑनलाइन भी ये DAP बहुत ही आसानी से मिल जाता है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, यदि आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। ये जो DAP है इसे आप ख़रीद करके स्टोर करके भी रख सकते हैं, क्योंकि DAP ख़राब नहीं होता। जैसे मेरे पास दो साल पहले का DAP अभी तक रखा हुआ है, तो DAP में कोई एक्सपायरी नहीं है। DAP खरीद करके आप रख सकते हैं। जाहिर है जब हम बालकनी या टेरेस पर गार्डनिंग करते हैं तो फिर हम जो फर्टिलाइज़र लेते हैं वो जल्दी ख़त्म नहीं होता है। और DAP आप आउटडोर वाले फर्टिलाइज़र में दीजिए, इंडोर वाले फर्टिलाइज़र में DAP की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। यदि वो फर्टिलाइज़र कहीं ना कहीं फिल्टर्ड सनलाइट में रखे हुए हैं तो आप DAP डाल सकते हैं। जितने भी सब्ज़ी वाले पौधे हैं सभी में आप डाल सकते हैं DAP, आलू, गाजर, मूली, शकरकंद, प्याज और जितने भी आपने प्लांट्स या फूलों वाले पौधे लगा रखे हैं सभी में डाल सकते हैं। सभी प्रकार के फलों में DAP का इस्तेमाल हो सकता है। लेकिन DAP को हम गर्मियों में कितना इस्तेमाल करेंगे और सर्दियों में कितना इस्तेमाल करेंगे ये जानना भी ज़रूरी है।
गर्मियों में जब अप्रैल में, जून, जुलाई में टेम्परेचर बहुत हाई होता है, वैसे में DAP का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि कई बार जब ये इस्तेमाल करते हैं ये चीज़ें हम अपने पौधे में, तो पौधे की जो रूट्स होती हैं, जड़ें होती हैं, वो प्रकृति की गर्मी की वजह से जलने की चांसेस होती हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि गर्मी के उच्च तापमान में पौधों की जड़ों और पत्तियों को ये जला सकता है। इसके अलावा कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र जिसकी गर्म तासीर है उसे आप गर्मियों में देने से बचें। लेकिन बरसात में अभी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, सर्दियों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर्फ गर्मी के जो दो तीन महीने हैं उसमें यदि आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप महीने में एक बार इस्तेमाल करें, फ्रीक्वेंसी को थोड़ा सा बढ़ा दें, पंद्रह दिनों के बजाय महीने में एक बार इस्तेमाल करें। और DAP का जो खाद है इसे आप किसी और खाद के साथ मिक्स करके भी दे सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। DAP का वैसे भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है किसी भी पौधे पर, अभी तक मैंने नहीं देखा। इससे पौधे की मजबूती बढ़ती है। मैं DAP का फ्रिक्वेंटली हमेशा ही इस्तेमाल करती हूँ और आप लोग के साथ शेयर भी किया है। मुझे उम्मीद है आज की जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, जितनी जल्दी हो सकता है मैं आंसर देने की कोशिश करूंगी। धन्यवाद।